नमश्कर प्रवाव सक्षी निउस टेंटर को आप सभी का स्वागत है पिछले दिनों कॉंग्रेस से स्तीफा देने वाले पंजाब कॉंग्रेस के पूरु अध्यक्ष सुनिल जाखड तो आज भाजपा में शामिल हो गए अब माना जा रहा है कि गुजरात कॉंग्रेस के कार मुख्याले में भाजपा में शामिल हुए कॉंग्रेस से तीन पीडियों के और करीब पच्चास साल पुराने रिष्थे को अलविदा कहने वाले सुनिल जाखड के बारे में माना जा रहा है कि आगामी राज्यसभा चुनाओं में भाजपा उन्हें अपना उमिद्वार ब समयलन के दौरान पार्टी अथ्यक्स चेपी नड्डा ने पार्टी का पठका पहना कर जाकड का भाजपा में स्वागत किया और कहा कि भाजपा उनके अनुभाओं का लाब उठाएगी यह हम सब के लिए खुशी का विशे है कि सुनीर जाकर जी जो एक अनुभवी नेता और जिन्होंने लगभग सारतीन दशक राजनीती में एक अपना स्थान बनाया है ऐसे व्यक्तित्व भारतीय जन्ता पार्टी में शामिल हुए है आपने कई जिम्मेवारिया निभाई हैं प्रदेश के कॉंग्रिस के एक समय अध्यक्ष भी रहे एलोपी भी रहे लोगसभा में भी रहे विधान सभा में लंबे अर्शे तक रहे और एक अपनी खास छवी पार्टी से अलग हट करके आपने ठापित की और किसानों के नेता युवाओं के दिलों में जगा एक इमांदार छवी के साथ आपने कई जिम्मेवारियों पर काम किया है आज मैंने आप सबसे पहले भी कहा था कि पंजाब में राष्ट्रबादी ताकतों का जो प्रथम स्थान है वो भारतिय जंता पार्टी ले रही है और इसलिए आवश्यक होता है कि राष्ट्रबादी विचार रखने वाले सभी लोग भारतिय जंता पार्टी के साथ भाजपा में शामिल हुए तो उन कारणों को मीडिया के सामने रखा जिनकी वजह से उन्होंने कोईट्रस से रिष्टा तोड़ने और भाजपा में शामिल होने का फैसला है पचास साल का समन्द मेरा कांग्रेस से है हमारी तीन पीडियां कांग्रेस पार्टी में सन 1922 से लेके आज 2022 तक हमने पार्टी को अपना परिवार समझ के अच्छे बुरे समय में साथ रही है और एक चीज जो मैं समझता हूँ जिसकी वजह से जिस आत्मियता से और जिस खुले दिल से बीजे पी के शीर सनेतरितर ने और नड़ा साहब ने आज मिलने को मौका दिया उसका सबसे बड़ा कारण था कि सुनील जाखड ने राजनिती को निजी स्वार्थ के लिए इस्तेमाल नहीं किया सुनील जाखड ने कभी तोड़ने का काम नहीं किया आमने सभी हमेशा कोशिश की है शायद सफलता ना मिलियो जोड़ने का काम की है और मैं एक ऐसे सूबे से समन्द रखता हूँ एक ऐसे प्रांथ से आता हूँ जो गुरुओं संतों पीर पगंबरों की दर्ती मानी जाती है अगर राश्ट्रियता की बात जैसे नड़ा साब ने बार बार जिस बात को इंफिसाइज किया है आज अगर जहां देश की जरूरत राश्ट्रियता की बावना की है वहां अगर राश्ट्रियता कहीं से चलू होती है जिसे कहते है उर्श परूंग दे बेसिक जेनेसिस राश्ट्रियता वो तब ही पैदा होती है जो समाज में राष्ट जीता की बावना हो एक जुटता की बावना हो पंजाब का मूल मंतर ये रहा है गुरू साहब ने गुरू नानक देव जी ने सर्बसांजी वालता की बात कब की थी आज भी उस पे पैरा देने के लिए पंजाबी उसी तरह तत पर खड़े हैं अगर सुनील जाखर ने आज एक परिवार से पचास साल का रिष्टा तोड़ने की नौबत आई तो कोई आधार बूत बाते थीं किसी कोई व्यक्तिकत जगड़ा नहीं था जगड़ा राष्ट्र अगरिजम एक एक फोर सेवन की गोडिया नहीं तोड़ पाई जहां आपसी बाईचारे में चाहे वो सिखों चाहे हिंदू हों उनके अंदर किसी किसम का कोई द्वेस्ट की बावना पैदा नहीं होई 25,000 से ज़्यादा पंजाबियों ने कुर्बानी दी पर आप भी गवा कोई किसी सोच ही नहीं आई और उसी राष्टित्या की बावना के लिए पहरा दे के सुनील जाखर ने अपनी 50 साल की जिंदगी का वोई मूल मंतर था परंतु दुख इस बात का है मैं बड़े बरेमन से कह रहा हूं कि आज जब अपने परिवार से नाता तोड़के दूसर के नाम पे नहीं तोड़ सकते पंजाब को आप परसंटेज में नहीं दे सकते कि ये अमुक जो धरम है अमुक जाती है अमुक समुदाए है उसकी परसंटेज कितनी है तीस परसंट है चारीस परसंट है पंदरा परसंट है मैं समझता हूं पंजाब एक सुबह है जिसने दे को बराबरी का there is no second class citizen in पंजाब और इस बावना को लेके पंजाब अगर नहीं प्रसूबा रहा है चाहे वो हमने देश की सिमाओं पे लड़ाई लड़ी है चाहे देश के विकास में हर सुबे प्रांत में पंजाब ने अपना नाम कमाया है कुछ लोग बात करेंगे क्योंकि हुआ क्या कोई एक व्यक्ती की बात नहीं है कि एक व्यक्ती ने बोल दिया और समंध चूट गया ओकना कची यािरी है निससान इस तरह ही टूटा करती यह कोशीशा नहीं है जो πचास साल का समंध र móट कहते है कोशीशा नहीं है कि पहले हम इंसान हैं हमने रिष्टों को निवाया है असूलों की तरह पर जब असूल ही तूट जाएं जब हम अपने सिद्धान से हट जाएं अपनी आइडियोलोजी से हट जाएं तो मैं समझता हूं इस इस राइट टाइम टू है री तिंक उसको सारा सोचना पड़ता है कि हम जा किस तरफ रहे हैं आज किस तरफ पड़े जा रहे हैं तो उसको लेके मैं समझता हूं कि यह निरने लिया गया और क्यों निरने लिया गया बीजे पी के पास मैं क्यों बीजे पी के आपके यहाज मंच पे बैठाओं सब तरह तरह की अटकले लगाई जा रही थी सुनील को लेके कियास लगाय जा रहे थे क् बड़ा सबावी था जिस दिन से नड़ा साहब आपने देखा कि मैंने गुडबाई बोला मेरी तरफ से तो गुडबाई गयरां तरीक को जिस दिन मैंने देख लिया कि आवाज के उपर पबंदी लगाने के लिए नोटिसिस जाने किये जा रहे हैं तो आवाज नहीं रोकी जा सकती सुनील को आप पद से अटा सकते हैं किसी से दूर कर सकते हैं सुनील के आवाज गिर भी नहीं रखी जा सकती आवाज राश्टीता के लिए उठेगी पर अंतु क से बार मेरी मुलाका तो ही मानिये परदानमंत्री से जब वो पंजाब आए करतारपूर कोरिडर एक बहुत लंबे समय कि मांग बलूनी जी जो सारे सिक्ष समुदाय की नहीं पूरे पंजाबियों की जो भी व्यक्ति पंजाब से प्रवेश्टी चुड़ा है सबका था कि हमे करतारपूर सीज़ाब जाके हमें अपनी बात शर्दा नमन करने का उसकी संभाल का उस हमारे गुरुगर का हमें को मौका मिले उस समय ये सुबागया था कि मुझे वहाँ पे प्रदानमंत्री जी के पास बैठके गुरुगा लंगर शखने का मौका मिला उनसे बात करने का म ये बावना रही है कि पंजाब कुर्बानियां बहुत दी हैं, टेर्रिजम के अंदर कुर्बानियां दी हैं, देश की रख्षा के लिए, जब भी मौका पड़ा है, चाहे जब से धारवी पंजाब आने लगे हैं, चाहे उसके बाद पाकिस्तान हो, चाहे नहीं हो, हर सूप, पंजाबियों ने कुर्बानियां दी हैं, और उस कुर्बानियों को चलते मेरे एक मानना था हमेशा ही, कि भी मौका लगा, तो प्रियास करेंगे कि पंजाब को एक स्पेशल स्टेट का स्टेटस दिया जाएं, नटा साब कागजों में तो भी फॉर्मली नहीं दिया गया, कॉंसिचूशनली तो नहीं दिया गया, बहुत सी मजबूरी हैं, सरकारों की वक्त की मजबूरी होती हैं, पर उन्तु मेरा मानना है कि वेवारिक तोर पे मानिया परदान मंतरी ने पंजाब को स्पेशल स्टेटस दे दिया, और उसका जीता जागता सबूत है, जब मानिया परदान मंतरी ने लाल किले पे हिंद की चादर गुरु तेग बादर जी का चार सोवा प्रकाश दिवस मनाया, तो मैं समझता हूं कि उनके जो सबसे ज़्यादा कटर विरोधी थे, उन्होंना भी अपने दिल में से विकार किया, कि वो पंजाब की नबस समझ गएं, पंज पंजाबी, मिलजुल के मानस की जाद सबह एको पहचानवे, कहां कश्मीर के पंडितों को लेके चाहे आज तक संगर चल रहा है, कब गुरु साब ने यहां पे इन मुगलों के पास आके अपनी कुरुबानी दी थी, और मैं समझता हूं उस बावना को नमन है, उस बावना को जितना भी कहें, चाहे बहुत से, मानिय परदान मंतरी ने अपने कार्यकाल के दौरान बहुत से से काम की हैं, पर एक पंजाबी के तोर पे मैं, शायद किसी को अच्छा ना लगे, मैं समझता हूं, यह जो उनका एक कदम था, यह एक इस लेंड मार्क, इस ने अपने उस दर्ती से आते हुए, जैसे गुरु नानक देवजी के बारे में, अलामा अकबाल ने कहा था, कि फिर उठी, सदा आखरी एक तोहीद की पंजाब से, मर्दे कामिलने जगाया हिंद को एक फिर खाव से, आज मैं समझता हूं, फिर वही बावना पंजाब से लेके, यहां अगर मैं रती बर्वी देश में और पंजाब के लिए उस अखंडता को कायम रखने में काम्याब होता हूं, तो मेरा जीवन सार्थक मैं मानूँगा, वही हार्दिक पटेल की बात करें, तो कॉंग्रेस से स्तीफा देने के एक दिन बाद, पार्टिदार नेता हार्दिक प की लोगों से पक्षपात करते हैं, हम आपको बता दें कि गुजरात में इस साल विधानसवा चुनाओं होने वाले हैं, और हार्दिक पटेल ने बुद्वार को यह कहते हुए कॉंग्रेस की सदस्ता से स्तीफा दे दिया था कि पार्टी के शीर्ष नेताओं का ध्यान अप पर कुछ नहीं बोलती हार्दिक पटेल ने कहा इसके अलवा गुजरात कॉंग्रेस में जाती राजनिती बहुत जादा होती है, उन्होंने कहा कि मैंने पार्टी में तीन साल बरबाद किये, माना जा रहा है कि हार्दिक पटेल एक दो दिन में ही भाच्वा में शामिल हो सक अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके